Hello friends, welcome to Platinum Classes. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्लास टेंथ हिंदी का वाक्य भेद का टेस्ट नंबर वन, जहां पर मैं आप लोगों को आज दस क्वेश्चन को बनवाऊंगा और इसके पीछे जो भी कंसेप्ट्स होंगे उसे मैं सॉल्व करवाऊंगा। दोस्तों आपको एक क्वेश्चन के पीछे चार ऑप्शंस मिलेंगे और आपको चारों ऑप्शन में से जो सही आंसर होगा उसे आपको बताना है। तो जैसे जैसे मैं क्वेश्चन बनवाते जा रहा हूं आप भी साथ साथ में आंसर को लिखते जाइए कमेंट बॉक्स में, ताकि आपका भी रिवीजन हो सके और आप देख सके कि टोटल आपका कितना आंसर सही हो रहा है। तो चलिए बिल्कुल बिना टाइम वेस्ट किए हुए आज का वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन दिया गया है आप लोगों के लिए, जिन छात्रों ने परिश्रम किया वे उत्तीर्ण हो गए। इसे मिश्र वाक्य में चेंज करना है। इसे मिश्र वाक्य में अगर आपको चेंज करना है तो मिश्र वाक्य में चेंज करने समय हमें ध्यान क्या रखना होता है कि हम लोग स्टार्टिंग में ऐसे लिखते हैं जो, और बीच में उसका आता है तो, उस तरह से जैसे, उसके बाद आता है तैसे। तो ये स्टार्टिंग का सेंटेंस आपका ज्यों त्यों जैसे तैसे, इस तरह का सेंटेंस स्टार्ट होता है। तो ये इस बात को ध्यान रखते हुए अब हम लोग देखते हैं मिश्र वाक्य में इसमें से कौन सा होगा। सबसे पहला क्या है, जिन छात्रों ने परिश्रम किया वे उत्तीर्ण हो गए। यहाँ पे देखिए जिन और वे, यानी कि ये आपका आंसर हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, परिश्रम करने वाले छात्र उत्तीर्ण हो गए, ये बिल्कुल नहीं होगा। उत्तीर्ण होने वाले छात्र परिश्रमी थे, ये भी नहीं होगा। परिश्रमी छात्र उत्तीर्ण हो गए, ये भी नहीं होगा। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। यहाँ पर देख सकते हैं जिन छात्रों ने परिश्रम किया वे उत्तीर्ण हो गए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा मिश्र वाक्य है? आपको बताना है इनमें से चारों में से कौन सा मिश्र वाक्य है। सबसे पहला देखिए, कमाने वाला ही खाता है, बिल्कुल ये मिश्र वाक्य नहीं है। उसके बाद है जो कमाएगा वह खाएगा, यानी कि ये दो सेंटेंस को अलग अलग टाइप से जोड़ रहे हैं, जैसे जो कमाएगा वह खाएगा, यानी ये मिश्र वाक्य हो सकता है। आगे देखिए, कमाकर ही खाया जाता है, ये बिल्कुल भी नहीं हो सकता है। कमाते हैं और खाते हैं, ये तो आपका संयुक्त वाक्य में आ जाता है और, तो ये आपका आंसर ख बिल्कुल सही होगा, जो कमाएगा वह खाएगा। ठीक है, अब आते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, उसके पास सब कुछ था और सब खो गया, इसे मिश्र वाक्य में चेंज करना है। यहाँ पर देखिए और लगा हुआ, यानी ये संयुक्त वाक्य में है, अब इसे मिश्र वाक्य में चेंज करना है। तो मिश्र वाक्य में कैसे चेंज करेंगे, तो इसका मिश्र वाक्य हो जाएगा कि उसके पास जो कुछ था गया, ये तो नहीं हो सकता है। उसके पास जो था वह खो गया, यानी कि जो था वह खो गया, तो जो वह, इस तरह से हम लोग रिलेट कर रहे हैं, तो यानी कि इसका थर्ड क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल ख सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मिश्रित वाक्य इसमें से छांटना है कि इसमें से मिश्रित वाक्य कौन कौन सा है। तो सब अकेले अकेले अपने जीना चाहते हैं, बातें करते हैं क्रांति की, पर संभलता अपनी शरीर भी नहीं। यानी कि यहाँ पर लगा हुआ है, ये तो आपका संयुक्त वाक्य में आ जाता है। यहाँ पर आपका और लगा हुआ है तो ये भी आपका संयुक्त वाक्य में आ जाता है। तो यहाँ पर देखते हैं, मैं वही पुस्तक लूँगा जो सबीना मेरे लिए लाई है, यानी कि इसका आंसर बिल्कुल घ सही हो जाएगा मिश्र वाक्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गड्ढा खोदकर मजदूर चले गए, इसे मिश्र वाक्य में कैसे कहेंगे? तो मिश्र वाक्य में इसे कहेंगे जब मजदूरों ने गड्ढा खोदा तब वे चले गए। तो देखिए जब तब, जैसे तैसे, ज्यों त्यों, इस तरह का सेंटेंस को हम लोग मिश्र वाक्य में कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भिखारी भूखा है उसे भोजन दो, इसे संयुक्त वाक्य में करना है। तो संयुक्त वाक्य में क्या लगाते हैं? और लगाते हैं, पर लगाते हैं, परंतु लगाते हैं। तो संयुक्त वाक्य में क्या हो जाएगा? यहाँ पर देखिए संयुक्त वाक्य में भूखे भिखारी को भोजन दो, ये बिल्कुल नहीं होगा। वह भिखारी भूखा है इसलिए उसे भोजन दो, ये भी नहीं होगा। जो भिखारी भूखा है उसे भोजन दो, ये तो आपका मिश्र वाक्य में आ जाएगा। तो नेक्स्ट है भिखारी भूखा है और उसे भोजन दो, तो ये आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा घ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मिश्र वाक्य को छांटना है इसमें से। उस बच्चे ने कहानी सुनी, ये बिल्कुल नहीं होगा। वह बीमार है इसलिए विद्यालय नहीं गया, ये हो सकता है। नेक्स्ट देखते हैं, साहब बाहर गए, ये भी बिल्कुल नहीं होगा। पिताजी ने बताया कि आज हमें बाजार जाना है, तो ये भी बिल्कुल नहीं होगा। तो आंसर क्या हो जाएगा कि वह बीमार है इसीलिए विद्यालय नहीं गया। नेक्स्ट देखते हैं, संयुक्त वाक्य छांट करके आप लोगों को लिखना है। प्रातः काल प्रातः सूर्योदय हुआ और पक्षी चहचहाने लगी, वे सभी चित्र बिक गए, जैसे ही शाम हुई वह चली गई, जैसा करोगे वैसा भरोगे। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा, प्रातः सूर्य हुआ और पक्षी चहचहाने लगी, यहाँ पे और लग गया, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, आपका पत्र मिला मैं चला गया, इसका आंसर क्या होगा? आपका इसको संयुक्त वाक्य में करना, यानी कि मुझे और, किंतु, परंतु ऐसे लगाना है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ग, मुझे आपका पत्र मिला और मैं चला गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संयुक्त वाक्य को छांटना है इसमें से। बिना परिश्रम के सफलता नहीं मिलती, बच्चा दूध पीकर खेलने चला गया, कवि ने ऐसी कविता सुनाई कि सब हंसने लगे, मेरा भाई प्रथम आया और उसे पुरस्कार मिल गया, यानी पे और लग रहा है, तो ये आपका संयुक्त वाक्य में हो जाएगा। दोस्तों ये सारे दस क्वेश्चन आप लोगों को सॉल्व करवाए हैं। I hope कि आप लोगों को ये क्वेश्चन बिल्कुल समझ में आया होगा। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आप लोगों को कहूंगा कि जल्दी से आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए, ताकि आने वाले समय में आप लोगों को इस तरह के जो भी एम सी क्यू होंगे उसे मैं लाइव करने की कोशिश करूंगा, ताकि आप भी इसमें इंटरेक्ट कर सके और अपना आंसर को लिख सके। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक जरूर कर लिए। Thank you and have a nice day.